नमस्कार टू ऑल द एस्पिरेंट्स, जय हिंद। My name is Prateek and I welcome you all to SSBCrackExams. दोस्तों, रिसेंटली अभी एक रिसर्च के द्वारा बड़ी ही शॉकिंग न्यूज मिली है। हाल ही में इस बात की प्रेडिक्शन चल रही है कि El Nino जो एक वेदर फिनोमेना है, इसकी वजह से हमारे ग्लोबल economy में अराउंड 3 ट्रिलियन यूएस डॉलर का दोस्तों नुकसान हो सकता है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानना बहुत ही जरूरी है कि एक वेदर फिनोमेना की वजह से क्या सही में इतना मेजर हमें डिवास्टेटिंग इफेक्ट देखने को मिल सकता है, और साथ ही साथ आखिर ये El Nino, lanina, ये जितने भी वेदर फिनोमेना हैं ये आखिर होते क्या है, कैसे डेवलप होते हैं, इसको भी आज हम बड़े डिटेल में डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ last but not the least, Indian economy में इसका क्या इंपैक्ट हो सकता है, इसको भी आज हम क्या करेंगे, बड़े इन डेप्थ तरीके से डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले तो इस खबर की। तो यहाँ पे साइंस जर्नल के द्वारा आपके एक रिसर्च पब्लिश हुआ था और इसमें यह प्रेडिक्शंस की जा रही है कि El Nino जो 2023 में आपको इंपैक्ट के तौर पे देखने को मिलेगा, इसके वजह से हमारे ग्लोबल economy में अराउंड 3 ट्रिलियन यूएस डॉलर का नुकसान हो सकता है इवन बाय 2029 तक। तो बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग इंपैक्ट देखने को मिलेगा। अब देखो El Nino के वजह से मैं आपको बताऊंगा El Nino कैसे होता है, क्या इंपैक्ट होता है, बस वीडियो में अंत तक बने रहिए। दोस्तों इसके वजह से आपको कई जगह several heat waves, floods, droughts तक आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे सिर्फ हम अदर रीजन्स की बात नहीं कर रहे, इवन आपको भारत में भी आपको मेजर इंपैक्ट देखने को मिलता है। अब बात करते हैं दोस्तों El Nino का जो इंपैक्ट है, इसका जो पीक रहता है नॉर्मली विंटर सीजन्स पे प्राप्त होता है, बट यहाँ पे कई हमें रिसर्च से पता चल रहा है कि अब इसका जो इंपैक्ट है, इसका जो पीक है, आपको इवन बिफोर भी प्राप्त हो सकता है। अब बात करते हैं El Nino का हमें मेजर इंपैक्ट हाल ही में किस वर्ष में देखने को मिला। तो ये दोस्त आपका यहाँ पे 2016 ये जो साल था, बहुत ही मेजर आपको डेवलपमेंट आपको देखने को मिला था, जिसमें बहुत ही ज्यादा गर्मी और बहुत ही ज्यादा आपको सेवरल हीट वेव्स आपको इस साल देखने को मिले थे। दोस्तों ये जो El Nino शब्द है ना, ये इंग्लिश टर्म तो है नहीं, ये एक स्पेनिश टर्म है और इसका मतलब होता है द लिटिल बॉय। और जो आपका lanina होता है, ये भी एक वेदर फिनोमेना है, इसका मतलब होता है लिटिल गर्ल। ठीक है, अब देखो नॉर्मली जो एग्जामिनर होता है ना, आपको कंफ्यूज करने के लिए lanina ना पूछ के आपसे पूछ लेगा एल्वीजो क्या होता है। ठीक है, पर दोस्तों कंफ्यूज नहीं होना, दोनों का मतलब सेम ही है, एल्वीजो आपका lanina ही होता है, तो थोड़ा सतर्क रहिए। चलो अब यहाँ पे बात करते हैं कि El Nino का जो इफेक्ट है ये कैसे होता है, बड़ा इंट्रोडक्टरी लेवल पे समझते हैं, फिर बाद में आपको डिटेल में तो ले जाऊंगा ले जाऊंगा। तो ये दोस्तों एक ऐसा वेदर फिनोमेना है, ये इसलिए क्रिएट आपका इसलिए क्रिएट होता है जब आपका जो ओशन सरफेस का जो आपका यहाँ पे टेम्परेचर है, जब ये बहुत ही ज्यादा आपका राइज होने लगता है, बड़ा वार्म होने लगता है, और इसके वजह से जो एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन होता है ना, जो नॉर्मली परफॉर्म होना चाहिए, ये बड़ा अनयूजुअल होने लगता है। और ये नॉर्मली आपको ईस्टर्न ट्रॉपिकल पैसिफिक रीजन में ही elnino का इंपैक्ट देखने को मिलेगा। अब इसके वजह से क्या होता है ना, हमारे जो ट्रेड विंड्स होती है, जो हमारा, आपको जो इक्वेटर रीजन्स में आपको ट्रेड विंड्स देखने को मिलती है, जैसे हमारा साउथ वेस्ट मानसूनी विंड्स है, है ना, ये ट्रेड विंड है। अब ये elnino की वजह से क्या होता है ना, ये हमारे ट्रेड विंड्स को बड़ा क्या करती है, वीक करती, कमजोर बना देती है। अगर आपकी ट्रेड विंड्स ही अगर आपकी बहुत ही वीक हो जाएगी ना, तो हमारे यहाँ फिर बारिश कैसे होगी, है ना। साउथ वेस्ट मानसून विंड से जो मॉइस्चर यहाँ पे कलेक्ट करके हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आती है, बारिश करती है, जब यही विंड्स अगर वीक हो जाएगी elnino की वजह से, तो हमारे भारत के लिए अच्छा कैसे होगा। भारत एक ऐसा एग्रीकल्चर स्टेट है जहां पे बारिश की बहुत ही रिक्वायरमेंट है। तो elnino जब शब्द अगर कभी सुनोगे ना, तो हमारे भारत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता, बट अनफॉर्चुनेटली आपको इस बार देखने को मिलेगा। चलो अब यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं इसकी पूरा, इसका जो पूरा आप कह सकते हो जो नेचर है, ये कैसे डेवलप होता है, इसको जानना बहुत ही जरूरी है। बट बिफोर you begin, सबसे पहले आपको तो इसकी जानकारी होनी चाहिए कि हाई प्रेशर और लो प्रेशर होता क्या है ना, कौन से रीजन्स आपके होते हैं। देखो लो प्रेशर आपका रीजन उसी जगह बनेगा जहां पे टेम्परेचर आपका क्या होगा, बहुत ही ज्यादा हाई होगा। ये तो पहले इसको अंडरलाइन कर लो, है ना। जहां पे हाई टेम्परेचर होता है वहां पे लो प्रेशर होता है। क्यों? क्योंकि इस रीजन में जो भी एयर मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, जब इनमें गर्मी आती है तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, और जब काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी ना, तो ये जो हवा है ना, ये ऊपर की ओर जाती है। फिर कहां जाती है दोस्तों, फिर ये ऊपर की ओर जाने लगती है, ठीक है। अब जब ये ऊपर की ओर जाती जाएगी, एक सर्टेन हाइट में जाती जाएगी, तो हम सबको पता है, हम जितना अर्थ के सरफेस से ऊपर जाते जाएंगे तो टेम्परेचर, टेम्परेचर आपका डिक्रीज होता है, ठंडी पड़ने लगती है जितना ऊपर जाओगे। तो जब ये हवा ऊपर जाती जाएगी ना, ठंडी इसमें पड़ती रहेगी, और ये जो हवा है फिर ये आपका क्लाउड का फॉर्मेशन लेती है, और फिर आपको इस लो प्रेशर एरिया में बारिश देखने को मिलती है because of the condensation process, ठीक है। तो ये आपको इसके बारे में तो आपको बिल्कुल पता होना चाहिए कि कंडेंसेशन क्यों होता है। जब हवा ऊपर की ओर जाएगी, ठंडा होगी, तो फिर बाद में कंडेंसेट करेगी, बारिश करेगी। और जब यही हवा आपका यहाँ पे इतनी ठंडी होके जब आपका अच्छा खासा वेट यहाँ पे एक्वायर कर लेगी, भारी होने लगेगी, तो ग्रेविटी की वजह से फिर वो नीचे भी आएगी, ऑब्वियस की बात है, सिंक होने लगेगी। और जिस एरिया में सिंक होती है वहां पे आपका हाई प्रेशर जोन डेवलप होता है। तो आपको इसकी जानकारी होनी चाहिए। फिर ये हाई प्रेशर विंड्स होती है, फिर ये लो प्रेशर आपके एरिया में अट्रैक्ट होती है। तो ये पूरा साइक्लिक प्रोसेस है, आपको इसके बारे में जरूर पता होना चाहिए। हमेशा याद रखना दोस्तों, बेसिक आपका फिनोमेना है, आपकी जो विंड्स होती है ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर ही ट्रेवल करती है। चलो अब बात करते हैं कि आखिर ये नॉर्मल कंडीशन में हमें ईस्टर्न पैसिफिक रीजन में हमें क्या परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। अब देखो, ये है हमारा सदर्न अमेरिका का रीजन और ये हमारा है ऑस्ट्रेलिया का रीजन, ठीक है। ये कहानी इन्हीं दो के बीच होती है, है ना। नॉर्मल कंडीशंस में क्या होता है, जो हमारी ट्रेड विंड्स होती है, देखो ये हमारा, ये हमारा प्यारा सा अर्थ है, ये है हमारा इक्वेटर, और यहाँ पे कई सारे आपने देखा होगा ट्रेड विंड्स आपकी रहती रहती है ना।
आपकी इस तरीके से फ्लो होती है। तो नॉर्मल कंडीशन बड़ी स्ट्रांग होती है, बहुत ही अच्छा खासा तरीके से फ्लो होती है। अब ऐसे सिचुएशन में क्या होता है कि आपका जो साउथ अमेरिका का रीजन है, है ना, खासकर अगर मैं पेरू कंट्री की बात करूं, इधर एक करंट फ्लो होता है, कोल्ड करंट फ्लो होता है, इसका नाम है पेरुअन करंट। ये ठंडा करंट होता है और ये आपका अपवेलिंग परफॉर्म करता है। अपवेलिंग का मतलब ये होता है कि ये अंदर के जो भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना उसको बाहर आपका यहाँ पे निकाल लेता है, ये अपवेलिंग प्रोसेस होता है, ठीक है। तो ये कोल्ड करंट है, मतलब जहां पे मैंने क्या बोला था, जहां पे टेम्परेचर कम होगा वहां पे हाई प्रेशर देखने को मिलेगा, जस्ट मैंने अभी बताया। और जहां पे ज्यादा टेम्परेचर होता है वहां पे लो प्रेशर होता है। तो साउथ अमेरिका के रीजन में हमें हाई प्रेशर देखने को मिलता है। तो बहुत ही सर्टेन सी बात है, यहां पे आपको कंडेंसेशन तो नहीं देखने को मिलेगा, कोई प्रेसिपिटेशन साउथ अमेरिका के रीजन में खासकर वेस्टर्न कोस्ट में नहीं देखने को मिलता है। अब इसकी वजह से क्या होगा, इसलिए हमें यहाँ पे साउथ अमेरिका में हमें अटाकामा डेजर्ट देखने को मिलता है, हमें यहाँ पे चिली डेजर्ट देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि हाई प्रेशर है, बारिश ही नहीं होगी, मॉइस्चर ही नहीं होगा, तो यहाँ पे बारिश कहां से आपको देखने को मिलेगी। तो ये हाई प्रेशर जोन है, इसको अन-, इसको बिल्कुल यहाँ पे अंडरलाइन कर लो। चलो अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। ऑस्ट्रेलिया का जो रीजन है दोस्तों, यहाँ पे आपको वार्म वाटर पूल देखने को मिलता है, मतलब बड़ी गर्म जोन आपका रहता है, हाई टेम्परेचर जोन रहता है आपका इस वाले टाइम में, खासकर मानसून वाले टाइम में। और इस टाइम क्या होता है, अगर आपका गर्म रहेगा तो कौन सा जोन आपका बनेगा, ये आपका बनेगा लो प्रेशर जोन। और जब ये लो प्रेशर जोन बनेगा, हवा फिर आपको ऊपर की ओर जाने लगेगी, ऊपर की ओर जाएगी गर्म हवा, तो एक टाइम आएगा वो ठंडी हो जाएगी, और जब वो ठंडी होगी तो यहाँ पे क्लाउड फॉर्मेशन होगा और यहाँ पे हमें ऑस्ट्रेलिया के रीजन में बारिश देखने को मिलता है। तो I hope आपको इतनी जानकारी होगी कि ऑस्ट्रेलिया में लो प्रेशर बनता है और साउथ अमेरिका में हाई प्रेशर बनता है इन द नॉर्मल कंडीशन। और जो आपकी जो ओशन की जो आपकी करंट्स होती है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर ट्रेवल करती है, और आप यहाँ पे इसको देख भी सकते हो, ठीक है। तो आपका ये आप देख सकते हो ईस्ट से वेस्ट की ओर आपका ट्रेवल करती है। अब बात करते हैं lanina में क्या होता है। lanina में कुछ नहीं होता है, बस इसी का थोड़ा और एक्सट्रीम आपका सिचुएशन बनता है। मतलब जब ऑस्ट्रेलिया में जो आपका जो टेम्परेचर है जब और ज्यादा बढ़ने लगता है, नॉर्मल से भी ज्यादा बढ़ने लगता है, तो फिर आपका जो प्रेशर है वो और ज्यादा लो होता रहेगा। अगर वो आपका ज्यादा लो होता रहेगा तो ऑब्वियस की बात है फिर क्लाउड फॉर्मेशन भी ज्यादा होगा और हमें ज्यादा बारिश देखने को मिलती है, ठीक है। अब इसकी वजह से क्या होता है, it is very much good for our Indian subcontinent, क्योंकि ये आपका क्या करता है, क्योंकि इनडायरेक्ट वे में ही हमारे भारत की economy में बहुत ही इंपैक्ट डालता है। मैं आपको बताऊंगा इस पिक्चर से। देखो ये देखो, ये है हमारा ऑस्ट्रेलिया, ये है हमारा, आप देख सकते हो मस्करेन आइलैंड। देखो इसका भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। आप यहाँ पे मेडागास्कर के पास में मस्करेन आइलैंड देख सकते हो और ये हमारा प्यारा सा भारत है, ठीक है। अब जैसे मैंने बोला कि नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है कि ऑस्ट्रेलिया में लो प्रेशर होता है, लो प्रेशर की वजह से गर्म हवा ऊपर जाती है, ठंडी होती है और यहाँ पे क्लाउड फॉर्मेशन होता है, अच्छा खासा बारिश होती है, ठीक है। अब देखो ये जो आपकी ठ-, आपकी जो ठंडी हवा है इसको सिंक भी तो होना है, तो पता ही कहां पे सिंक होती है, ये सिंक होती है मस्करन आइलैंड में, और इसलिए यहां पे जब सिंक हो जाती है ये मस्करन आइलैंड आपका बनता है हाई प्रेशर जोन, ठीक है।
याद रखना, जब ये हाई प्रेशर जोन बनेगा और जब भारत में जब मानसून का टाइम आता है तो यहाँ पे क्या होता है, भारत में लो प्रेशर होता है। तो मुझे बताओ विंड्स कहाँ से कहाँ ट्रेवल करती है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर। तो जो मस्करीन आइलैंड की जो हवा है ये आपका कहाँ अट्रैक्ट होगी, टुवर्ड्स द India, ठीक है, क्योंकि India में होता है लो प्रेशर। तो ऑस्ट्रेलिया का जो इंपैक्ट है ये भारत में आपको इनडायरेक्ट फॉर्म में मस्करन आइलैंड से देखने को मिलेगा। अगर ऑस्ट्रेलिया में ज्यादा लो प्रेशर है तो भारत में भी आपको ज्यादा बारिश देखने को मिलेगी, ठीक है। अगर यहां पे अगर मान लो कि ऑस्ट्रेलिया में अगर आपका लो प्रेशर नहीं है तो क्या होगा, भारत में आपको सूखा देखने को मिलेगा। और यही elnino होता है। elnino क्या होता है, elnino में पूरा प्रोसेस उल्टा हो जाता है, मैं आपको बता देता हूं। ये लो, पहले इसको मैं मिटा देता हूं। इसमें होता क्या है, elnino वाले इंपैक्ट में जो ट्रेड विंड्स होती है ना बड़ी वीक हो जाती है, इतनी वीक हो जाती है जिसके वजह से जो आपका जो लो प्रेशर जो ऑस्ट्रेलिया में डेवलप होना चाहिए था अब वो साउथ अमेरिका में डेवलप होगा, वो अब आपका साउथ अमेरिका में डेवलप होगा। और जो हाई प्रेशर जो आपका जोन है अब वो आपका ऑस्ट्रेलिया में आपका डेवलप होगा, जिसकी वजह से आपका जो करंट है वो अब आपका उल्टा बहेगा फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया टू लो आपका प्रेशर साउथ अमेरिका। अब क्या होगा, अब यहां पे साउथ अमेरिका में लो प्रेशर बन गया, गर्म हवा आपका क्या ऊपर जाएगी। अब यहां पे क्या होगा, क्लाउड फॉर्मेशन होगा। अब साउथ अमेरिका में बारिश होगी और इतनी बारिश होती है कि यहां पे हमें बाढ़ देखने को मिलती है, floods देखने को मिलती है, टाइफून्स देखने को मिलते हैं, टोर्नेडोज इवन यहां पे लैंड सरफेस में हमें टोर्नेडोज देखने को मिलते हैं। और यहां पे उल्टा क्या ऑस्ट्रेलिया में होता है, ऑस्ट्रेलिया में हमें ड्रॉट्स देखने को मिलता है, हमें यहाँ पे सूखा, जंगलें जल जाती, इतना हीट देखने को मिलता है। और इसका देखो, अगर यहाँ पे अगर ऑस्ट्रेलिया में अगर आपका यहाँ पे हाई प्रेशर डेवलप हो गया है तो भैया मस्करन आइलैंड में भी इंपैक्ट होगा, फिर यहां पे भी आपको वही चीज देखने को मिलेगी, ठीक है। और फिर आपको यहां पे भारत में भी सेम इंपैक्ट देखने को मिलता है। भारत में फिर आपको उतनी बारिश नहीं देखने को मिलती है, मानसून बहुत देरी से आती है, और यहां पे भी क्या होता है, बहुत ही ड्रॉट वाला रीजन आपको देखने को मिलता है, which is not good for our agriculture. इसलिए elnino की वजह से आपको सदर्न अमेरिका में अच्छा खासा बारिश देखने को मिलेगा, बट आपको यहाँ पे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, ऑस्ट्रेलिया में, इंडोनेशिया में आपको बहुत ही ड्रॉट सिचुएशंस देखने को मिलता है। जैसे आप यहाँ पे सारे इंपैक्ट्स यहाँ पे पढ़ भी सकते हो। देखो elnino का इंपैक्ट आप देख सकते हो, ये आपका साउथ अमेरिका का रीजन आप देख सकते हो। और जब elnino होता है तो यहाँ पे ये वाला रीजन पूरा वार्मर बन जाता है, आप देख सकते हो ये रेड लाइन से ये पूरा रेड शेडेड है। और यहाँ पे फिर बारिश होती है और ऑस्ट्रेलिया में क्या होता है, ऑस्ट्रेलिया में हमें यहाँ पे ड्रॉट सिचुएशन देखने को मिलती है। आप यहाँ पे इस पिक्चर में भी देख सकते हो। चलो अब बात करते हैं कि elnino का इंपैक्ट जो होता है ये कैसे पता चल जाता है कि भैया इस साल आपका elnino पड़ने वाला है। तो कुछ सर्टेन कंडीशंस है जो हमारे एक्सपर्ट्स होते हैं वो इस तरीके से प्रेडिक्ट करते हैं, अगर यहां पे ओशन का टेम्परेचर, सरफेस टेम्परेचर लगातार तीन महीने अगर 0.5 डिग्री से अगर यहाँ पे राइज हो रहा है, प्लस अगर इसी के साथ एटमॉस्फेरिक कंडीशन में, रेनफॉल पैटर्न में अगर हमें कोई बदलाव देखने को मिलता है उस पर्टिकुलर रीजन में, तब हम यहाँ पे बोलते हैं कि भैया आने वाले टाइम में El Nino इंपैक्ट हमें देखने को मिल सकता है। चलो अब बात करते हैं इसके वजह से हमें क्या क्या इंपैक्ट्स देखने को मिलते हैं। दोस्तों हमें ड्रॉट्स देखने को मिल सकते हैं कई रीजन में, जैसे ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, भारत में हमें ड्रॉट्स देखने को मिल सकते हैं, floods भी देखने को मिल सकते हैं, but in the southern America region confuse नहीं होना है। मरीन लाइफ में इंपैक्ट होता है, ऑब्वियस की बात है, होता क्या है कि, अ, El Nino के टाइम में जो आपका वार्म वाटर होता है ना, वो थोड़ा ऊपर आ, ऊपर की ओर सरफेस में आने लगता है और ठंडे पानी को नीचे की ओर शिफ्ट करता है। अब जो आपकी, अ, मछलियां होती है, जो न्यूट्रिएंट्स होती है, वो आपका कोल्ड वाटर में रहती है, वो सिंक हो जाती है, तो मछली भी नीचे जाती है, ऊपर तो वार्म रहता है। तो यहाँ पे जो हमारे जो फिशरमैन होते हैं उनको यहाँ पे मछलियां कहाँ से मिलेगी, सारी मछलियां तो नीचे चली गई है। तो ये बहुत बड़ा एक नेगेटिव इंपैक्ट होता है। इवन यहाँ पे अर्थ का रोटेशन देखो, याद रखना, यहाँ पे जो ट्रेड विंड्स El Nino की वजह से क्या होता है, ट्रेड विंड्स आपकी स्लो होती है, बहुत ही वीक होती है। हमेशा याद रखना, जब आपका ट्रेड विंड्स आपका यहाँ पे वीक होगा, अर्थ का जो रोटेशनल स्पीड है उसमें भी आपको यहाँ पे इंपैक्ट देखने को मिलेगा, वो भी आपका बहुत ही धीरे आपका यहाँ पे रोटेट होने लगेगा और इसके वजह से आपको कई नेगेटिव इंपैक्ट्स भी देखने को मिलते हैं। ठीक है, आपको दिन बहुत ही लंबे देखने को मिलेंगे, रातें छोटे देखने को मिलेगी। बनी बात है, अगर बहुत ही रोटेशनल स्पीड बड़ा ही कम है तो दिन ज्यादा देखने को मिलेंगे आपको। यहाँ पे हाइड्रो एनर्जी, आप देखो जहां पे ड्रॉट सिचुएशन होगा तो हमारे कई सारे हाइडल पावर प्लांट्स है, वहां पे पानी नहीं होगा, एनर्जी कैसे बनेगी, और कई जगह हीट वेव्स भी आपको प्राप्त होते हैं। अब El Nino नॉर्मली आपका 2 से 7 साल या 3 से 5 साल में एक बार आपका प्राप्त होता ही होता है। अब बात करते हैं, जैसे मैंने आपको बता दी El Nino के इंपैक्ट्स क्या होते हैं, आप मैंने आपको यहाँ पे मैप के थ्रू बता दिया, आप यहाँ पे थ्योरेटिकली समझ सकते हो। अब देखो यहां पे बताया जा रहा है कि ओशन का जो सरफेस टेम्परेचर अभी सबसे मैक्सिमम लेवल में दोस्तों हमें देखने को मिला, आप यहां पे देख भी सकते हो, ये 20 मई 2023 का आंकड़ा है, लगभग 20.9 डिग्री सेल्सियस हमें देखने को मिल रहा है, जो कि मोर देन इनफ है। तो इस बार तो भैया बहुत अच्छी खासी गर्मी पड़ने वाली है, भैया रेडी हो जाओ। ठीक है, अब बात करते हैं कि El Nino को इसका जो इंपैक्ट है इसको मेजर कैसे किया जाता है। देखो जो El Nino का जो इंटेंसिटी है, जो स्ट्रेंथ है, इसको मेजर किया जाता है by the ocean Nino index. ठीक है, ओशन नीनो इंडेक्स, ONI इसको बोलते हैं। अगर यहां पे जो El Nino का इंपैक्ट 0.5 से लेके 0.9 के बीच है तो El Nino का इंपैक्ट बड़ा वीक है। अगर आपका 0.5 से ज्यादा तो आपका स्ट्रांग है। इवन यहां पे अगर आपका 0.9 से अगर ऊपर जा रहा है तो बड़ा ही स्ट्रांग इंपैक्ट है। और जो 2023 में जो आपका पड़ने वाला नहीं अराउंड आपका 1.5 से भी ज्यादा है, तो आप खुद इमेजिन करो आपको कितनी गर्मी देखने को मिलेगी। ठीक है, अब देखो अब El Nino के हमें कौन-कौन से प्रीवियस इवेंट्स देखने को मिले जो बहुत ही डिवास्टेटिंग थे। 1982-83 में हमें देखने को मिला, इवन 97 से 98, ये लगभग इस वाले साल में हमें यहाँ पे लगभग 2100 डेथ्स हमें देखने को मिले just because of the El Nino, इतनी गर्मी पड़ी थी इसकी वजह से। ठीक है, और यहाँ पे बात की जाए 97-98 में, जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे पहली बार इसको अच्छे से मॉनिटर भी किया गया था कि यहाँ पे इसकी शुरुआत कैसे हुई थी, मतलब अच्छे से किया था। देखो वक्त के साथ क्या हो जाता है, आपका जो टेक रहता है वो आपका अच्छा खासा डेवलप होता है, तो ये साल आपका बड़ा क्रूशल था। lanina के बारे में आपको मैंने बता दिया, lanina आपका क्या करता है, आपका यहाँ पे कूलिंग इफेक्ट देता है। ठीक है, आपका ऑस्ट्रेलिया जो आपका लो प्रेशर डेवलप करता है।
मैंने आपको बताया बता था, अगर वहां पे और ज्यादा लो प्रेशर आपका डेवलप होगा तो और ज्यादा हमें क्या बारिश देखने को मिलेगी, ठंडक देखने को मिलेगी, और यही ठंडक हमें मस्करन आइलैंड के थ्रू भारत में देखने को मिलती है और बहुत ही बारिश आपको देखने को मिलती है। So La Nina is actually very much good for the Indian economy, indianmonsoon, आपको इसकी जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। lanina का हमें बहुत ही रेयर, वैसे जो lanina होता है ना बड़ा रेयर होता है, है ना, ये हाल ही में 2010 में देखने को मिला था, बट इसने यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में देखो ज्यादा बारिश होगी तो दिक्कत भी होती है, तो 2010 में ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड में हमें बहुत ज्यादा floods देखने को मिला और इसकी वजह से लगभग 10,000 पीपल को यहां से इक्वेट आपका यहाँ पे इवैक्यूएट भी होना पड़ा था, तो बहुत ही बड़ा disaster देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि elnino और जो lanina है ये हमारे भारत की economy में कैसे इंपैक्ट डालता है। देखो El Nino is not good for our Indian economy, indianmonsoon, ठीक है, क्योंकि ये आपको बहुत ही ड्रॉट्स प्रोवाइड करता है, सूखा देखने को मिलता है, बड़ी दिक्कत होती है। La Nina is very much good for our Indian economy and our indianmonsoon. ये रेनफॉल आपका अच्छा खासा करता है, which is good for our agriculture, और इसके थ्रू हमें कई सारे बेनिफिट्स भी प्राप्त होते हैं, ठीक है। आप अब यहां पे देख सकते हो elnino में और lanina में क्या डिफरेंस है, मैंने आपको अच्छे से यहां पे बताया हुआ है, कब इसका पीक रहता है, कौन सा यहां पे आप कह सकते हो हमारे लिए बेनिफिशियल है, मैंने अच्छे से आपको टेबल में बताया हुआ है। आई होप दोस्तों आज का जो वीडियो है आपको बड़ा इंफॉर्मेटिव लगा होगा और यहां पे कई सारी चीजें आपने सीखी होगी। अगर आपको दोस्तों ssbinterview की तैयारी करनी है, दोस्तों एसएसबी का एग्जाम्स इसके रिगार्डिंग हमेशा कोर्स लाते ही लाता है, बहुत ही इफेक्टिव अफोर्डेबल प्राइस में। दोस्तों अगर आप डिफेंस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो जैसे nda, afcat, cds, तो हम आपको यहाँ पे बड़े इफेक्टिव और अफोर्डेबल तरीके से आपको प्रोवाइड करते हैं और हमारी जो फैकल्टीज है आपको यहाँ पे बड़े अच्छे तरीके से मदद भी करती है। बट दोस्तों डोंट फॉरगेट, अगर आपको हमारा कोई भी कोर्स लेना है तो आपको यहाँ पे कोड वॉरियर टेन लगाना बहुत ही जरूरी है। वॉरियर हो तो वॉरियर टेन कोड लगाओ और हमारे कोर्सेज में 10% का डिस्काउंट पाओ। तो गाइस इसी जज्बे और जुनून के साथ मैं आपको मिलता हूं कई नए टॉपिक के साथ। टिल देन बाय टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssbinterview, nda, cds, afcat जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।